Hello everyone, my name is Aishwarya Mishra, welcome back to my YouTube channel radiation technology. आज का जो हमारा वीडियो है वो MCQ सीरीज़ का, जो हमारा MCQ सीरीज़ चल रही है इस चैनल पर, उसका एक पार्ट है। जो आप पहले से जुड़े हुए हैं मेरे साथ उन्हें पता होगा MCQ सीरीज़ हम एक radiographer, सभी टाइप के radiographer एग्जाम से के लिए चला रहे हैं। और जिनको नहीं पता है उनको मैं बता देती हूँ कि radiographer एग्जाम्स के लिए इस radiationtechnology चैनल पर एक सीरीज़ हमने चलाई हुई है MCQs की, जो कि आपको बेटर प्रैक्टिस, बेटर प्रिपरेशन के लिए तैयार करेगा। तो जैसे कि एम्स हो गया, PGI, ESIC, railway, GMC, RS, RSMSSB और भी डिफरेंट काइंड ऑफ एग्जाम्स के लिए ये MCQ सीरीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट है। खासकर आपको पता है कि रेलवे का सून ये एग्जाम आने वाला है, RRB NWR रीजन का RRB एग्जाम जो आने वाला है वो मार्च 2025 के लिए आने वाला है। और तो ये MCQ सीरीज़ है वो बेसिकली इस एग्ज़ाम के लिए भी डेडिकेटेड है और साथ ही साथ एम्स एग्ज़ाम के लिए भी डेडिकेटेड है। ठीक है, तो आज का वीडियो जो है ANATOMY, PHYSIOLOGY और PATHOLOGY के पार्ट पे है। ANATOMY, PHYSIOLOGY, PATHOLOGY, जो ये, ये जो ANATOMY, PHYSIOLOGY, PATHOLOGY है वो मेनली रेलवे में, ESIC में और एम्स में ज़्यादातर पूछी जाती है। ठीक है, तो आज का वीडियो के लिए हम आगे बढ़ते हैं। First question of this video will be which of the following is the largest exocrine gland in human body. ठीक है, ह्यूमन बॉडी में लार्जेस्ट एक्सोक्राइन ग्लैंड इन चारों में से कौन सी होगी? आपको पता है कि ह्यूमन में दो टाइप की ग्लैंड होती है, दो टाइप की ग्लैंड प्रेजेंट होती है, एक्सोक्राइन और एंडोक्राइन। एक्सो एंडोक्राइन ऐसा होता है जिनका जो सिक्रीशन होता है वो सीधा ब्लड में डाल देती है, जिससे कहते हैं हार्मोन्स। ये सीधा ब्लड में प्रवाहित कर देती है, ब्लड में फ्लो करवा देती है अपने सिक्रीशंस को। एक्सोक्राइन के लिए क्या होता है कि इनको डक्ट्स की, डक्ट की नीड होती है। ठीक है, किसी भी टाइप की डक्ट की नीड होती है अपने सिक्रेशन को डालने के लिए। ये एंडोक्राइन की होती है डक्टलेस, डक्टलेस ग्लैंड होती है, और एक्सोक्राइन की होती है इनमें डक्ट्स की नीड होती है। तो एक्सोक्राइन ग्लैंड कौन सी लार्जेस्ट है इसके अंदर? पेनक्रियाज नहीं, पेनक्रियाज एक्सो और एंडो दोनों भी यूज होती है क्योंकि ये हार्मोन भी सिक्रेट करती है, कौन सा? इंसुलिन। ठीक है, इसके अलावा liver, yes, liver is the largest exocrine gland क्योंकि ये क्या सिक्रेट करती है? बाइल। ठीक है, विद डक्ट्स। ठीक है, हिपैटिक डक्ट के थ्रू क्या सिक्रेट करेगी? बाइल। ठीक है, इसके अलावा थायराइड नहीं, गॉल ब्लैडर नहीं, तो answer, answer V B will be the right answer for this question. Next question की तरफ हम आगे बढ़ेंगे। The tuft of capillaries in the renal corpuscle is called the renal corpuscle. Renal corpuscle जो होता है एक स्ट्रक्चर होती है जो कि बनी हुई होती है बॉमन कैप्सूल की। ठीक है, इसे कहते हैं BC बॉमन्स कैप्सूल। ठीक है, और इसके अंदर गुच्छा होता है कैपिलरीज का, टफ्ट ऑफ कैपिलरीज मतलब गुच्छा होता है कैपिलरीज का, जो कि बना किससे होता है? एफरेंट आर्ट्रियोल से, एफरेंट आर्ट्रियोल। ठीक है, जिस जो किसका पार्ट होती है? रीनल आर्टरी का। ठीक है, रीनल आर्टरी।
ये टफ्ट ऑफ कैपिलरीज क्या कहलाती है? ग्लोमेरुलस। यानी जो रीनल कार्पसल होता है वो दो टाइप से बना, दो चीज़ों से बना होता है, ग्लोमेरुलस प्लस बॉमन कैप्सूल, ठीक है। या आगे जाकर के ये सिक्रेट करेगी पीसीटी, सॉरी, पीसीटी डीसीटी में सप्लाई करती है टफ्ट ऑफ कैपिलरीज, ठीक है। तो ये ग्लोमेरुलस होता है। Answer will be the B will be the right answer for this question. Next question की तरफ हम बढ़ते हैं। All of the following statements are true related to the urethra of male except, कि मेल यूरिथ्रा के लिए इन चारों में से चारों सही है, सिर्फ एक इसमें चारों में से तीन ऑप्शन सही है, एक को छोड़ करके। तो हम देखते हैं first, it serves both the urinary and reproductive system. Yes, it is the right correct option, क्योंकि ये क्या करती है, यूरिनरी और रिप्रोडक्टिव दोनों को, दोनों को सर्व करती है, क्योंकि मेल यूरिथ्रा यूरिन को सिक्रेट करने के भी काम आती है और सीमन को भी, तो ये दोनों सिस्टम के लिए सर्व करती है। It second, it contains a single urethral sphincter near the neck of the urinary bladder. नहीं, it is the wrong statement. क्यों? क्योंकि मेल यूरिथ्रा के अंदर दो स्फिंक्टर प्रेजेंट होते हैं, एक्सटर्नल और इंटरनल। एक्सटर्नल स्फिंक्टर होता है इनवॉलेंटरी, सॉरी वॉलेंटरी, ठीक है, और इंटरनल होता है इनवॉलेंटरी, है ना। तो मेल यूरेथ्रा में दो स्फिंक्टर प्रेजेंट होते हैं, तो ये वाला स्टेटमेंट जो है रॉन्ग हो गया और ये इसीलिए इसको बनाते हैं राइट आंसर, क्योंकि इसमें पूछा है फॉल्स स्टेटमेंट, तो this is the false statement for this question. इसके अलावा भी हम देखेंगे कि it receive secretion from the bulbourethral gland, it is the right statement. इसके अंदर बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड से सिक्रीशन आता है। थ्री, तीसरा, it consist of three distinct region, yes it consist of three distinct region. तीन तीन, तीन अलग रीजन्स होते हैं इसके, जिसमें अपन गिनते हैं कि प्रोस्टेट, प्रोस्टेट <coughs> का अलग रीजन होता है और मसल्स का अलग रीजन होता है, तो तीन डिस्टिंक्ट रीजन का बना हुआ होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ेंगे हम। Which of the following types of haemorrhage is not common in closed head injury. इसमें कह रहा है कि चार हेमरेज के टाइप आपको बताए हुए हैं नीचे, इन चारों में से आप बताइए कौन सा जो हेमरेज है वो हेड इंजरी से एसोसिएटेड नहीं है, यानी जो हेड इंजरी के कारण नहीं होता है। तो इसका आंसर होगा A, basal ganglia haemorrhage, BG haemorrhage भी जिसको कहते हैं। ये क्यों? क्योंकि ये बीजी हेमरेज जो होता है वो हेड इंजरी के कारण नहीं होता है। ये किसके कारण होता है? हाइपरटेंशन। हाइपरटेंशन मतलब किसी को बीपी हाई ज़्यादा रहेगा तो इसके लिए ये हेमरेज हो सकता है, उन उन पर्सन में ये हेमरेज बेसल गैंग्लिया हेमरेज हो सकता है। इसके अलावा कोई भी लीजन अगर प्रेजेंट होगा, कोई भी ट्यूमर वहाँ प्रेजेंट होगा तो उसके कारण भी बीजी हेमरेज या बेसल गैंग्लिया हेमरेज हो सकता है। ये एचआईसी से मतलब हेड इंजरी से एसोसिएटेड नहीं है। बाकी की तीनों हेमरेज जो आपको बताए हुए हैं, सब एरेक्नोइड, सब ड्यूरल और इंटरवेंट्रिकुलर, ये तीनों हेड इंजरी के कारण हो सकते हैं। तो बीजी हेमरेज या basal ganglia haemorrhage will be the right answer for this question. Next question.
Which of the following features applies to the thoracic vertebra? अभी चार आपको फीचर दिए हुए हैं, इनमें पूछा है कि थोरेसिक वर्टिब्रा में कौन सा सही बैठेगा। तो पहला, पहला का ऑप्शन है स्पाइनस प्रोसेस। जो थोरेसिक वर्टिब्रा का जो स्पाइनस प्रोसेस होता है वो इलोंगेटेड और डायरेक्टेड, इलोंगेटेड होगा या फिर और डायरेक्टेड डाउनवर्ड, कि ऐसे अगर वर्टिब्रा है तो इसका जो स्पाइनस प्रोसेस है वो नीचे की तरफ होगा और बड़ा होगा। तो यस, ऐसा ही इसका स्पाइनस प्रोसेस होता है। A is the right answer, ठीक है। एक लेकिन हम बी देखेंगे बाइफर्केटेड स्पाइनस प्रोसेस नहीं, इसमें बाइफर्केशन नहीं होता है। किसमें होगा? सर्वाइकल वर्टिब्रा में होता है बाइफर्केशन, ठीक है। स्क्वायर स्पाइनस प्रोसेस नहीं, इसका स्क्वायर नहीं होता है, स्पाइनस प्रोसेस इलोंगेटेड होता है, तो ये भी रॉन्ग हो गया। स्पाइनस प्रोसेस शॉर्ट नहीं, थोरेसिक वर्टिब्रा का जो स्पाइनस प्रोसेस होता है is longer than the cervical and lumbar vertebra, ठीक है। तो answer A will be the right answer. हम आपको इमेज के थ्रू मैं आपको बता देती हूँ कि कैसे आप कंपेरिजन कर सकते हैं, ठीक है। देखिए सर्वाइकल वर्टिब्रा ये सात होती है सर्वाइकल वर्टिब्रा, इसके अंदर बाइफिड स्पाइनस, ये रहा स्पाइनस प्रोसेस अपवर्ड डायरेक्शन में होगा, तो अपवर्ड डायरेक्शन में ये, ये वाला जो डायरेक्शन होगा थोड़ा सा अपवर्ड नहीं होगा बट थोड़ा सा हॉरिजॉन्टल में होगा और बाइफिड होगा, बाइफर्केशन इसके अंदर इस तरीके से होता है एंड में। थोरेसिक वर्टिब्रा का जो स्पाइनस प्रोसेस है वो ये देखिए कि इन्फीरियरली या फिर डाउनवर्डली ये होगा और सबसे बड़ा होगा, ठीक है, लॉन्गेटेड होगा, इनलॉन्गेटेड, ठीक है। अब सेक लंबर, लंबर का देखिए, इसका तो पोस्टीरियरली होता है, डायरेक्टेड डाउनवर्ड, जैसे कि इसमें डाउनवर्ड था, इंफीरियरली था, इसके अंदर वो पोस्टीरियरली, वो इस तरीके से होता है, हॉरिजॉन्टल में होगा और स्मॉल होगा, शॉर्ट होगा, ठीक है। सबसे बड़ा स्पाइनस प्रोसेस किसका होगा? थोरेसिक वर्टिब्रा का। ये चीज़ आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, ये चीज़ आपको सबसे ज़्यादा याद रखनी है। इसका क्वेश्चन ऐसे भी बन सकता है, which vertebra has the longest spinous process, तो आंसर विल बी थोरेसिक, या फिर which vertebra has the bifid spinous process, तो आंसर विल बी सर्वाइकल। एक, एक और क्वेश्चन बन सकता है कि which, which vertebra has the, uh, spinous spinous process projects posteriorly, जो कि पोस्टीरियरली प्रोजेक्टेड है तो होता है लंबर, ठीक है। तो इस, इस एक इमेज से आपके तीन से चार क्वेश्चन जो है करेक्ट हो जाएंगे, तो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर के भी रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ेंगे। The intervertebral disc consist of all of the following except, कि इन चारों में से सारी चीज़ों से बना होगा इंटरवर्टिब्रल डिस्क, लेकिन एक चीज़ है जिसमें नहीं, जो इस इंटरवर्टिब्रल डिस्क में नहीं होता। इंटरवर्टिब्रल डिस्क क्या होती है? जो वर्टिब्राज होती है उन दोनों के बीच, उनके एक बीच में एक प्लेट जैसी स्ट्रक्चर होती है, उसे कहते हैं इंटरवर्टिब्रल डिस्क। इंटरवर्टिब्रल डिस्क जो होती है वो किसकी बनी होती है? फाइब्रोकार्टिलेज की बनी होती है। किसकी? फाइब्रोकार्टिलेज, ठीक है। तो उसके अंदर वाटर होगा, यस पानी होता है वो कार्टिलेज में, फाइब्रस भी है। Collagen fibre, of course fibre कौन से होंगे? कोलेजन फाइबर्स होंगे। प्रोटियोग्लाइकन्स, यस ये भी प्रेजेंट होगा कार्टिलेज में। वेन्स नहीं, इसके अंदर आपको बता दें इंटरवर्टिब्रल डिस्क में सबसे कम ब्लड वेसल्स पाई जाती है, सबसे कम सप्लाई होती है, तो veins will be the right answer for this answer कि वेन्स इसके अंदर नहीं मिलती है, इसके अंदर सिर्फ वाटर, कोलेजन फाइबर्स और प्रोटियोग्लाइकन्स विल बी प्रेजेंट, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। What is the outer membrane, what is the outer membrane for of the of the ovum called? A zona pellucida, B zona granuloma, C zona granulosa, D zona radiata. तो answer A will be the right answer कि जो ओवम होती है उसकी जो आउटर मेम्ब्रेन होती है, देखो ये ओवम की स्ट्रक्चर है, ये इसके अंदर ये न्यूक्लियस हो गया, न्यूक्लियोलस अंदर का पार्ट हो गया, इसके अंदर किस इसकी जो सब, और ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन इसके ऊपर के रिएक्शन ऊपर की हो गई, इसे या फिर विटेलिन मेम्ब्रेन भी कहते हैं। सबसे आउटर मेम्ब्रेन जो है वो है जोना पेल्यूसिडा। ये जो ग्रीन आपको दिख रही है वो कौन सी होती है? जोना पेल्यूसिडा। सबसे आउटर मेम्ब्रेन कौन सी होगी? जोना पेल्यूसिडा। लोग इसको कंफ्यूज कर देते हैं कोरोना रेडिएटा से, तो मैं आपको बता दूं कोरोना रेडिएटा मेम्ब्रेन नहीं होती है, ये आउटर सेल प्रेजेंट होती है ओवम की, ठीक है। लोग इससे कंफ्यूज होते हैं कि कोरोना रेडिएटा या जोना पेल्यूसिडा में से कौन सी आउटर मेम्ब्रेन होती है। मेम्ब्रेन जोना पेल्यूसिडा ही होगी। कोरोना रेडिएटा जो होता है ग्रुप ऑफ सेल्स होती है जो कि ओवम के चारों तरफ प्रेजेंट होती है। ये जो पर्पल कलर की दिखती है वो होती है कोरोना रेडिएटा। तो आंसर विल बी द क्या होगा? जोना पेल्यूसिडा की सबसे आउटर मेम्ब्रेन जो होगी वो कौन सी? जोना पेल्यूसिडा होगी ओवम ओवम की। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ेंगे। Nut cracker syndrome is, nut cracker syndrome किस क्या होता है? ठीक है, compression of hepatic vein, compression of mesenteric artery, compression of renal vein और कंप्रेशन ऑफ सेरेब्रल आर्टरी। तो देखो मैं आपको बता देती हूँ, ये अपन डायग्राम के थ्रू समझते हैं कि जो रीनल वेन, सबसे लेफ्ट रीनल वेन जो होती है उसकी लोकेशन जो होती है किसके बीच में होती है? सब सुपीरियर मेसेंट्रिक आर्टरी और आओर्टा, इन दोनों के बीच में होती है renal vein, left renal vein. तो ये इसकी नॉर्मल स्ट्रक्चर होती है, 45 डिग्री इसके अंदर एंगल होता है, मेसेंट्रिक और आओर्टा में जो एंगल होता है वो 45 डिग्री का होता है। बट इस सिंड्रोम में क्या होता है, ये जो 45 डिग्री का एंगल होता है ये कम होता रहता है इन दोनों के बीच में, किसके बीच में? आओर्टा और सुपीरियर मेसेंट्रिक आर्टरी के बीच में ये कम होगा, तो इससे कंप्रेशन हो जाएगा लेफ्ट रीनल वेन का, और इसे कहते हैं, अब इसकी जो स्ट्रक्चर आपको दिखेगी इसमें दिखेगी जो नट क्रैकर, नट क्रैक करते हैं अपन, उसके अकॉर्डिंग ये स्ट्रक्चर हो जाती है, उसकी तरह दिखती है, तो इसलिए इसको कहते हैं नट क्रैकर सिंड्रोम। इस नट, ये रीनल वेन दब रही है नट क्रैकर सिंड्रोम के कारण क्या क्या हो सकता है, इसके अंदर एन्यूरिज्म बन सकता है और इसके अलावा रेट्रोपेरिटोनियल ट्यूमर्स भी प्रेजेंट हो सकते हैं। क्यों? ये दोनों किसके कारण हो गए? रीनल हाइपरटेंशन, क्योंकि रीनल वेन, वेन जो हो रही है वो कंप्रेस हो रही है तो हाइपरटेंशन बढ़ेगा, हाइपरटेंशन बढ़ेगा तो एन्यूरिज्म हो सकता है या फिर ये हो सकता है कि ट्यूमर भी बन जाए, ठीक है। तो नट क्रैकर सिंड्रोम जो होता है, नट, नट क्रैकर सिंड्रोम का ये जो आंसर होगा वो होगा कंप्रेशन ऑफ रीनल वेन। और क्यों होता है ये मैंने आपको इमेज के थ्रू समझा दिया है, ठीक है। तो इसको ये भी, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है for the AIIMS, AIIMS kind of exam, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं।
What gland cause tetany? Tetany एक टाइप की डिजीज है, ये चारों में से किसके कारण होती है? थायराइड, पैराथायराइड, पीनियल, पिट्यूटरी। तो देखो आपको बता दें कि जो टिटेनी जो होती है वो होती है, जकड़न हो जाती है, स्पेज्म हो जाता है मसल में। ये क्यों होता है? कैल्शियम के लो लेवल के कारण। पहले आपको पता होना चाहिए किस लिए होता है, कैल्शियम का लो लेवल हो जाएगा तो होता है टिटेनी, ठीक है। इनमें से एक ग्लैंड है पैराथायराइड ग्लैंड, जो हार्मोन सिक्रेट करती है पैराथायराइड, ठीक है। ये पैराथायराइड हार्मोन पीटीएच जो होता है वो क्या करता है, इसका क्या काम है? ब्लड के अंदर कैल्शियम लेवल को बढ़ाना और फॉस्फेट लेवल को कम करना, ठीक है। जब ये पैराथायराइड ग्लैंड अच्छे से वर्क नहीं करेगी, यानी पीटीएच सिक्रेट नहीं करेगी, पीटीएच सिक्रेट नहीं करेगी तो ये कैल्शियम को नहीं बना पाएगा, तो इसके कारण जो होता है टिटेनी होता है। तो कौन सी ग्लैंड रिस्पॉन्सिबल है for tetany? Parathyroid gland, option B will be the right answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। What is the deficiency of thymus called? ठीक है, थाइमस ग्लैंड जो होती है उसमें अगर डेफिशिएंसी हो रही है तो इसे क्या कहेंगे? हॉशिमोटो डिजीज नहीं, हॉशिमोटो डिजीज तो थायराइड ग्लैंड के लिए हाई ऑटो इम्यूनिटी डिजीज है, जिसके अंदर क्या होता है, हाइपोथायराइडिज्म हो जाता है, थायराइड लेवल कम हो जाएगा। ग्रेव्स डिसीज नहीं, ये क्या होता है, हाइपरथायराइडिज्म, ये हाइपरथायराइडिज्म होता है, ये भी थायराइड ग्लैंड से एसोसिएटेड है। डी जॉर्ज सिंड्रोम, यस, जब थाइमस ग्लैंड जो होती है वो अंडर डेवलप्ड होती है, उसकी डेफिशिएंसी होती है, तो एक सिंड्रोम होता है जिसे क्या कहते हैं, डी जॉर्ज सिंड्रोम, ठीक है। तो answer C will be the right answer. Next question की तरफ हम बढ़ते हैं। What is the relationship between the thymus gland and the lymphatic system? कि ये बोल रहा है थाइमस ग्लैंड और लिम्फेटिक सिस्टम के बीच में क्या रिलेशनशिप है, ठीक है। तो आपको पता है कि थाइमस ग्लैंड जो होता है वो लिम्फेटिक सिस्टम का लिम्फेटिक ऑर्गन होता है एक टाइप का। क्यों? क्योंकि ये क्या होता है, ये टी सेल्स के डेवलपमेंट में काफ़ी ही ज़्यादा हेल्पफुल होता है, ठीक है। तो आप ऑप्शन देखेंगे तो thymus gland is a part of lymphatic system, नहीं, लिम्फेटिक सिस्टम का पार्ट नहीं है, लिम्फेटिक ऑर्गन ये ज़रूर है, ठीक है। ये थाइमस ग्लैंड तो एंडोक्राइन सिस्टम का पार्ट है, इससे कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है। थाइमस ग्लैंड एंडोक्राइन सिस्टम का पार्ट है, लिम्फेटिक सिस्टम का नहीं है। Lymphatic system regulates the thymus gland, नहीं, इसको रेगुलेट कौन करता है, एंडोक्राइन सिस्टम, ठीक है। There is no relationship between the thymus gland and the lymphatic system, ऐसा भी नहीं है, रिलेशनशिप है। ये क्या रिलेशनशिप है? They work together to regulate the immune system. ये आ, साथ में मिलकर के इम्यून रिस्पॉन्स को रेगुलेट करते हैं, क्योंकि ये टी सेल्स को डेवलप करते हैं, ये टी सेल्स को बनाते हैं, ठीक है। तो थाइमस ग्लैंड और लिम्फेटिक सिस्टम में रिलेशनशिप क्या है कि ये आपस में मिलकर के इम्यून सिस्टम को बनाए रखते हैं, ठीक है। तो this is also very important question, confuse हो जाते हैं काफ़ी लोग, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
Which of the following vitamin vitamin is stored in liver? इन तीनों में से कौन सा विटामिन जो है लीवर के अंदर स्टोर होता है? ठीक है, तो आपको सबसे पहले बता दें कि लीवर के अंदर जो होते हैं पाँच विटामिन जो होते हैं, पाँच विटामिन स्टोर हो सकते हैं। कौन से? Vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin K और विटामिन बी ट्वेल्व। ठीक है, ये पाँचों हार्मोन जो होते हैं, पाँचों सॉरी विटामिन जो होते हैं वो लीवर के अंदर स्टोर होते हैं। ऑप्शन में क्या क्या दे रखा है? विटामिन ई और के और सी। सी नहीं स्टोर होगा लीवर में, ई और के होगा, और इसलिए इसका अपन आप आंसर दे देंगे D. Answer option D will be the right answer. Next question की तरफ बढ़ते हैं। Which of the following is a liver disease? चारों में से अपेंडिसाइटिस, सिरोसिस, कंजक्टिवाइटिस, डायबिटीज, ये लीवर डिजीज कौन सी है? अपेंडिसाइटिस नहीं, अपेंडिक्स की डिजीज है, कंजक्टिवाइटिस नहीं, आई की डिजीज है, डायबिटीज नहीं, ये भी पेनक्रियाज की डिजीज है या फिर अपनी आ, क्योंकि इंसुलिन के कारण होती है। Cirrhosis will be the right answer, क्योंकि सिरोसिस लीवर डिजीज है। सिरोसिस में क्या होता है? लीवर सेल्स डैमेज हो जाती है। लीवर सेल्स डैमेज क्यों होती है? या तो बहुत ज़्यादा अल्कोहल कंजप्शन हो रहा है उसके कारण, या फिर हिपेटाइटिस हो गया है, सीवियर हिपेटाइटिस हो गया है उसके कारण। इसके कारण लीवर सेल्स डैमेज हो रही है, इसे क्या कहते हैं? सिरोसिस। ठीक है, तो answer B will be the right answer, cirrhosis is the liver disease. Next question की तरफ बढ़ते, where is the S A node located? S A node located कहाँ होता है? एस ए नोड कहाँ प्रेजेंट होता है? तो इसको हम डायग्राम के थ्रू देखते हैं। Sino atrial node, S A node क्या होता है? साइनो एट्रल नोड ये एट्रियम में सबसे अपर पार्ट पे प्रेजेंट होता है। ठीक है, यानी कहाँ कहाँ प्रेजेंट हो रहा है ये? Right upper chamber of the heart. कहाँ पे? Right upper chamber of the heart पे। Option A will be the right answer. कैसे? देखो आप डायग्राम में देख सकते हो, ऐसे नोड जो होता है हार्ट के इलेक्ट्रिक सिस्टम का पार्ट होता है, तो ये राइट, ये वाला राइट साइड है, ठीक है, और ये अपर चैम्बर है ऐसे नोड, ठीक है, यहाँ ये प्रेजेंट है। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे हम। Which of the following, which of the following statement is incorrect for biotin? Biotin के लिए इन चारों में से कौन सा स्टेटमेंट है जो गलत है? तो सबसे पहले biotin, it is a type of vitamin B seven. Yes it is. Biotin किसका नाम है? विटामिन बी सेवन का ही नाम है। इसकी भी प्रो और ये सब चीज़ें अलग होती है, but type of vitamin B seven it is the correct statement. Formerly known as vitamin H, yes, पहले इसको विटामिन एच कहते थे, बट इसको फिर विटामिन बी, बी कॉम्प्लेक्स में ही शामिल कर दिया गया। ठीक है, it is a water insoluble vitamin, नहीं, आपको पता है बी कॉम्प्लेक्स विटामिन यानी बी विटामिन जितने भी होते हैं, B one, B two, B seven, B twelve, वो सारे जो होते हैं वाटर सॉल्यूबल होते हैं। क्या कौन से होते हैं? वाटर सॉल्यूबल होते हैं। ठीक है, तो सी, सी गलत स्टेटमेंट है, Hence it is the right answer. इसमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट भी पूछा है तो C is the incorrect statement and hence is the right answer. It cannot be stored in human body. Yes, it cannot be stored in human body. This is also a correct statement. तो option C will be the right answer. ठीक है, इसी तरह से अगर हमारे एक और MCQs की बुक है, ठीक है, आपको अगर एक वीडियो पसंद आया तो सबसे पहले तो आप इसको लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करेंगे। इसके अलावा अगर आपको और MCQs, अ, की तैयारी करनी है तो हमारी एक MCQs की बुक है जिसका जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगी। Thank you so much for watching this video. अगर आपको इस वीडियो से लेकर के या फिर रिगा-, बुक से रिगार्डिंग कोई भी क्वेरी है तो आप मेरे इंस्टाग्राम चैनल है radiation technology, इसके ऊपर डीएम करके मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you so much.